जितना पार्ट हम पढ़ते हैं जो अभ्यास करते हैं वो सम मैकॉले का पार्टिक्रम बिल्कुल हमने नहीं बदला 63 साल के बाद भी मैकॉले ने ये पार्टिक्रम बनाया था भारत में कारकून तयार करने के लिए अब हम वही पार्टिक्रम चला रहे हमारे बच्चों को कारकूनी बना रहे हैं और उससे ज़्यादा क्या बन रहे है और इस मेकॉले के पार्टिक्रम में सबसे बड़ी बुराई है कि अंग्रे जी का है पूरा और अंग्रे जी हमारी मात्र भाषा नहीं है वो विदेशी भा किस अंग्रेज को हिंदी आती है जो हमको अंग्रेजी आनी चाहिए बताओ ना किस अंग्रेज को मराठी आती है जो हमको अंग्रेजी आनी चाहिए अंग्रेजी तो नहीं आनी चाहिए और इस देश में सबसे ज़्यादा विद्यार्थी नापास होते हैं वो अंग्रेजी में कारण की मात्र भाषा नहीं है उनकी इसलिए नापास होते हैं बन करो इस अंग्रेजी को कोई नापास नहीं होगा कोई फेल नहीं होगा विशय पढ़ाऊ ना, विशय का ग्यान दो गहनित का ग्यान दो, भातिक शास्त्र का ग्यान दो रसाइन शास्त्र का ग्यान दो engineer शिकाऊ, metallints शिकाऊ chemical engineering सिकाऊ, कुछ भी शिखाऊ विशय सिखाऊ, यह भाषा के चक्कर में क्यों फस गे और भाषा भी मूर्ख हों की है कुछ दम नहीं है उसमें कुछ लोग ऐसा तर्क देते हैं कि अंग्रेजी अंतराश्वी भाषा है बिल्कुल नहीं दुनिया में 200 देश है मात्र 14 देशों में अंग्रेजी चलती है बाकी कहीं अंग्रेजे है और वो 14 देश वो है जो अंग्रेजों के गुलाम थे आस्ट्रेलिया, न्यूजिलेंड, कनाड़ा, अमेरिका फिर ब्रिटेन, फिर स्कॉटलेंड, फिर आइरलेंड, फिर भारत, फिर पाकिस्तान, फिर बंग्ला देश इन्ही देशों में अंग्रेजी है क्योंकि ये गुलाम थे अंग्रेजों के, बाकी कहीं नहीं है फ्रांस में फ्रेंच है, जर्मनी में जर्मन है, रूस में रशियन है, जापान में जैपेनीज है, चीन में चाइनीज है डेनमार्क में डैनिश है, नीदर लेंड में डच है, सब देशों की अपनी भाषा है कोई देश अंग्रेजी में काम नहीं करता, बात भी नहीं करता और इन सब देशों के लोगों से जब मैं बात करता हूँ केता हूँ तुम ऑंक्रेजी क्यों नहीं चीक्ती हुए उन्हें खिता। उन्हेंका क्यों सीखना... उन्हें ड्यसा और ऑंक्रेजी की आयि शरुरीक है... फिर भी हम उसको चिपक्के पकड़के रखे हो दुनिया में किसी भी भाषा में इतनी मूर्खता नहीं है जितनी अंग्रीजी में P.O.T. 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 C.O.T. Cut है, P.O.T. P.O.T. होना चाहिए कि नहीं और अगर P.O.T. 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 P.O.T होना चाहिए और अगर चोपड़ा है तो दर्चे मिस्ट्री होना चाहिए और जब भी अंग्रेजी के लोगों से बात करो यह क्या चक्कर है वो गते पता नहीं अब है तो हम कर रहें मूर्खों की भाषा ऐसी होती है अंग्रेजी जो है अब बहुत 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 रद्धी भाषा है इसके पास शब्द नहीं है अपने पांचवी शतादी में तो यह भाषा बनी है आपको मालूम है अंग्रेजी का इतिहास मुश्किल से 1215 साल पुड़ा पांचवी शतादी के पहले तो अंग्रेजी ही नहीं थी पूरे इंग्लेंड और स्कॉटलेंड और उसमें लेटिन चलती थी अंग्रेजी उसमें से उधार लेके कुछ शब्दों से शुरू हुई फ्रेंच से उधार लिया जर्मन से लिया लेटिन से लिया इस से लिया कुछ हिंदी से लिया खिचली बना दिया हुई शब्द नहीं है उ मौसा का मौसा सब एक ही है अंकल शब्दी नहीं है और ले दे के एक शब्द है अंटी काकी भी है मामी भी है मौसी भी है सब अंटी यह भारत में तो नहीं होता हमारे यहां तो जितने भी रिष्टे हैं हर एक के लिए अलग शब्द है इनके पास शब्द ही नहीं और ऐसी मूरखता के शब्द हैं समझ में नहीं आते Father Allah कौन सा इधर वाला इधर वाला कौन सा Father Allah Mother Allah कौन सी इधर वाली की इधर वाली मूरखताओं की बाश अच्छा मैं अगर आप से हिंदी में या मराटी मैं ये कहूँ कि ये व्यक्ति किसी व्यक्ति का साला है ठीक है आप एक मिनिट में पता लगा लेंगे साला है या मने उसकी बहन का भाई है ठीक है अगर मैं कहूँ कि ये उसका जीजा है इमिडेट में पता लगा लेंगे अंग्रे जी में साला और जीजा दोनों के लिए एकी शब्द है Brother in Law अब पता ही नहीं है कि वो साला है कि जीजा है है मूर्खों की भाषा कि नहीं अब ये मूर्खों की भाषा में हम फसे हुए है और अपने को बहुत smart समझता है और यह मूर्खता पता है कहां तक जाती है हम हिंदुस्तानी लोग अंग्रेजी के चक्कर में फसके हमारा कच्रा हो गया ना हम अंग्रेज हो पाए ना भारतिय रह पाए आदे अंग्रेज आदे भारतिय वो कैसे है किसी के घर में जाओ तो पिता जी का नाम राम दयाल माता अब मैं पूछता हूँ का है यह रामदयाल और गायत्री देवी का तिंग को कहा से हुग से और जिनों ने नाम रख़ा है न टिंग कु उनको पूछता हूँ आपको इसका अर्थमालूम तिंकू अंग्रे जी की वेपसर डिक्ष्णरी में तिंकू का अर्थ है आवारा लड़का जो बाप की ना सुने मा की ना सुने वो तिंकू है और यहां अच्छे खासे अपने बेटे को आप तिंकू बोल बोल के तिंकू बना रहे हैं क्या मुर्खता के नाम रखे घै कैसे कैसे नान रखते हैं डबलू बबलू पिंकू टिंकू बबली डब्ली ट्विंकल डिम्पल क्या मूर्खता कुछ नामों की कमी हैं अपने इस देश अंग्रे जी और ऐसी मूरखाई है इस देश में अंग्रेजी के नाम पर कभी-कभी कुछ घरों में चला जाता हूं भोजन आधी करने के लिए क्योंकि मैं भोजन होटल में नहीं करता, ठहरता भी होटल में नहीं, किसी के घर में ठहरता हूँ, खाता भी घर में हूँ, तो अक्सर घरों में जाता रहता हूँ, तो वहां अंग्रेजी की मूरखाई दिखाई देती है, अभी थोड़े दिन पहले मैं किसी के घर में गया द मैंने काका बना लो मामा बना लो कुछ बना लो अंकल तो नहीं जो सुविदाय बना लो मामा बना लो काका बना लो कुछ कर लो तो फिर बच्चे ने कविता सुनाना शुरू किया rain rain go away come again another day little baby wants to play मैंने बच्चे को पूछा तुमको अर्थ मालू मैं इस कविता का नहीं मालू क्यों सीखा ममा ने सिखाया ममा को पूछा आपको अर्थ मालू मैं नहीं मालू क्यों सिखाया उसकी टीचर ने सिखाया टीचर को फोल लगाया, आपको अर्थ मालूम है इस कविता का, नहीं मालूम, किस ने सिखाया, हमारे टीचर ने सिखाया, अब मूर्खों के मूर्ख कविता सिखा रहे है, rain, rain, go away, come again, निद्रडे, फिर मैंने उस बच्चे को समझाया, इस कविता का अर्थ है, बारिश बारिश तुम चली जाओ, यहां मत आओ, क्योंकि मुझे खेलना है, अब भारत के बच्चे यह कविताएं गाएं, बारिश बारिश तुम चली जाओ, यहां मत आओ, और करुणों बच्चे यह कविताएं गाएं, भगवान ने सुन ली तो, भगवान ने अगर कविता सुन ली, तो बारि पुरुष नहीं होगी आप भूके मरेंगे मैं भूका मरूँगा शेतकरी भूका मरेगा तो भारत में इस कविता की गरज क्या जरूरत के ऐसे मूर्ख लो गंग्रेजी में कविता इसकी फिर उसकी आईने बच्चे की आईने का फिर कौन सी कविता सिखाओ तो मैंने का कविता सिखाओ ये रे ये रे पाउसा तुला देतो पाईसा पाईसा धाला तोटा पाउसा अलग में ये कविता सिखाओ क्योंकि ये कविता भारत की आत्मा है आत्मा क्यों है जिस देश में 60 टक का शेती पाउस आधारित है उस देश में पाउस को बुलाने की ही कविता हो सकती है बगाने की कैसे हो सकती है तो हमारे बच्चों को तो यही सिकाना चाहिए बारिश बारिश तुम जल्दी आओ बार बार आओ मैं तुमको पैसा देना चाहता हूँ इसलिए आओ ये भारत की कविता है अंग्रेजों की कविता rain rain go away कविता भी जो होती है न वो अपनी जरूरत अपनी संस्कृती अपनी सब्विता अपनी परंपरा से निकलती है अंग्रेजों की संस्कृती अंग्रेजों की सब्विता उनकी परंपरा हमसे बिलकुल अलग है इंग्लेंड में बारिश कभी भी आती है यूरोप में बारिश कभी भी आती है वहाँ के बच्चे शाम को बाहर खेल नहीं सकते हैं कभी भी मौसम खराब हो जाता है इसलिए वो कविता गाते हैं Rain Rain Go Away हमारे यहां तो बारिश साल में सिर्फ तीन महीने आती है और उसका दिन फिक्स है इस दिन से लेकर इस दिन तक तो हम कैसे का सकते हैं Rain Rain Go Away और बारिश का समय जम निश्चित है और बारिश पर पूरे देश की अर्थ व्यवस्था निश्चित है तबी इस देश में बारिश आधारित बहुत सारे साहित लिखे गए हैं बहुत सारी कितावें लिखी गए हैं हमारे देश में महाकवी कालीदास ने जो मेगों का वरणन किया है और उसमें से जो उस उत्साह उत्पन होता है, सुनकर, बोलकर, वो हमारी संस्कृती का हिस्सा है, क्योंकि जरूरत है हमारी महागवी कालिदास इंगलेंड में नहीं हो सकते हैं, जो मेगों का इतना सुंदर वरन कर सकते हैं, वो जरूरत है हमारी तो हम तो हमारी जरूरत सब्विता संस्कृती परंपरा में सिलेंगे अंग्रेजों की सब्विता संस्कृती परंपरा से हमारी जरूरत पूरी नहीं तो इस अंग्रेजियत को छोड़िए आप, भाषा को छोड़िए अंग्रेजों को आपने छोड़ दिया इस भाशा को क्यों पकड़ के रखा अपनी जिंदगी से निकालिये इसको